हाई ब्लड प्रेशर आजकल के हमारे अर्बनाइजेशन या अर्बन लाइफस्टाइल की वजह से कई लोगों में बढ़ते जा रहा है। इसकी वजह है एक तो हमारी आनुवंशिकता और साथ ही हमारी अनहेल्दी लाइफस्टाइल चेंजेस। कई बार लेट सोना, लेट जगना, stressful lives, alcohol intake, smoking करना, ये सारी चीज़ें कंट्रीब्यूट करती है ऐसी बीमारियों में। हाई ब्लड प्रेशर यानी ये एक तरह का प्रेशर होता है जो हमारे आर्टरीज पर डाला जाता है या हाई प्रेशर से जब ब्लड फ्लो होता है, जब हमारा हार्ट पंप करता है। आपने सुना होगा कि कई बार जब आप डॉक्टर्स के पास जाते हैं और आपके डॉक्टर आपका ब्लड प्रेशर लेते हैं तो यूजुअल रेंज जो हम बताते हैं वो होती है 120 twenty by eighty millimetres of mercury, जिसे हम नॉर्मल ब्लड प्रेशर कहते हैं। जब ये धीरे धीरे बढ़ने लगता है तब आपके डॉक्टर्स आपको शुरुआती में कुछ लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस बताते हैं और अगर ये एक लिमिट के ऊपर जाने लगे तो आपको वो दवाइयाँ भी शुरू कर सकते हैं। तो ज़रूरी है ये जानना कौन से कौन से प्रकार के ब्लड प्रेशर होते हैं। मुख्य रूप पर दो प्रकार के ब्लड प्रेशर्स होते हैं, जिसे हम प्राइमरी hypertension और सेकेंडरी hypertension कहते हैं। प्राइमरी hypertension जो आपको ज़्यादातर लोगों में दिखाई देता है और इसके कॉजेज़ अगर आप देखें तो जेनेटिक्स यानी अनुवंशिकता और हमारी अनहेल्दी लाइफस्टाइल है। अगर हम लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस करते हैं तो हो सकता है कि ये ब्लड प्रेशर लेवल्स जो आपके धीरे धीरे बढ़ रहे हैं ये धीरे धीरे नॉर्मल होने लगे। सेकेंडरी ब्लड प्रेशर ये वो कैटेगरी है जिसमें आपको ब्लड प्रेशर जब होता है तो इसकी होने की वजह कुछ और हो सकती है, जैसे कि आपको पहले से ही कुछ और बीमारियां हो, जैसे डायबिटीज़ है, किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, या आपको कुछ ऐसी दवाइयाँ चालू हो सकती है जिससे आपका ब्लड प्रेशर बढ़ने लगा है। सो, जिसे हम कहते हैं सेकेंडरी ब्लड प्रेशर, यानी किसी वजह से होने वाला ब्लड प्रेशर। इसके बाद एक और जिसे हम बहुत रेयरली देखते हैं वो होता है isolated systolic hypertension. Isolated systolic hypertension यानी इस प्रकार में सिर्फ आपका ऊपर का बीपी जो होता है, जिसे हम सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर लेवल कहते हैं, वो बढ़ते जाता है और जो आपकी नीचे की लेवल होती है जिसे हम डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं वो नॉर्मल रहता है लगभग 90 के नीचे। सो ये रेयरली हमें कुछ पेशेंट्स में दिखता है, बट येस ये भी कंट्रोल किया जाता है मेडिसिन्स के साथ। एक और कैटेगरी होती है जिसे हम कहते हैं रेजिस्टेंट hypertension. ये लगभग हमें 5 टू 10% पॉपुलेशन में दिखता है और ये वो प्रकार होता है कि जिसमें आपको 3 से ज़्यादा दवाइयों की जब ज़रूरत पड़ती है अपना ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने के लिए, उसे कहा जाता है रेजिस्टेंट hypertension. कॉमनली एक टाइप जो हम देखते हैं रेगुलर अपने क्लिनिक्स में या हॉस्पिटल में, उसे कहा जाता है वाइट कोट hypertension यानी जब आप घर पर हैं या जब आप रिलैक्स बैठे हुए हैं तो आपका ब्लड प्रेशर एकदम से नॉर्मल होगा। पर वही अगर आप अपने डॉक्टर से मिलने उनके क्लिनिक में जाते हैं या हॉस्पिटल में जाते हैं तो तुरंत आपका ब्लड प्रेशर बढ़ने लगता है। इसे कहते हैं वाइट कोट hypertension. पर अगर इसे अगर हम समय से कंट्रोल नहीं करें तो वाइट कोट hypertension हमारे शरीर में जो दूसरे ऑर्गन्स है उसे डैमेज कर सकता है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि white coat hypertension timely diagnose हो और सही समय पर वो ट्रीट हो जाए। ब्लड प्रेशर की नॉर्मल रेंज हम किसे कहते हैं? अगर आपकी रीडिंग 120 बाई 80 आती है तो ये पूरी तरह नॉर्मल ब्लड प्रेशर है जिसे हम कहते हैं। सेकेंड स्टेज आता है एलिवेटेड hypertension, यानी जिसमें आपका ऊपर का रेंज यानी ऊपर की जो ब्लड प्रेशर की लेवल है वो 120 से 129 के बीच में रहने लगती है और नीचे वाली जब 80 तक रहती है तो इसे हम कहते हैं एलिवेटेड hypertension यानी elevated blood pressure. Stage one hypertension जिसमें आपके ऊपर का ब्लड प्रेशर लेवल जाता है 130 टू 139 तक और नीचे का रहता है 80 से लेके 89 के बीच में। सो, ये दो स्टेजेस जो हम देख रहे हैं एलिवेटेड और स्टेज वन, अगर ये आपको जस्ट डिटेक्ट होते हैं तो आपके डॉक्टर्स आपको इस समय पर लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस बताएंगे, आपको वेट लॉस करने की सलाह देंगे, आपको खाने में नमक कम करने की सलाह देंगे और साथ ही रेगुलर एक्सरसाइजेस भी करने के लिए कहेंगे, जिससे आपके ये एलिवेटेड और जो थोड़े से बढ़े हुए बीपी लेवल से वो नीचे आ जाए। बाद में आता है स्टेज टू। स्टेज टू यानी इसमें आपका ब्लड प्रेशर 140 बाय 90 के ऊपर ही रहने लगता है। अगर ऐसे में आपके दो से तीन रीडिंग्स परसिस्टेंटली हाई आने लगे तो ये इंडिकेशन होता है कि शायद आपको ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ शुरू की जाएगी। तो बहुत ज़रूरी है कि हम अपने ब्लड प्रेशर लेवल्स को नियमित रूप से चेक कराते रहें, हम अपनी डाइट को कंट्रोल करें, रेगुलर एक्सरसाइजेस करें, बहुत ज़्यादा नमकीन या नमक वाली चीज़ें न खाएं, स्मोकिंग अवॉइड करें, अल्कोहल अवॉइड करें और सबसे ज़रूरी रोज़ एटलीस्ट थर्टी मिनट्स तक एक्सरसाइजेस करें, ताकि जो चीज़ें आपको ऐसी बीमारियों की तरफ ले जा रही है वो सारी चीज़ें आप खुद से ही कम करने की कोशिश करें, जिससे आप पूरी तरह हेल्दी और नॉर्मल रहे। और सबसे ज़रूरी बात, अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री स्ट्रॉन्ग है ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ की, या आपकी लाइफस्टाइल में प्रॉब्लम है, आपका वज़न बहुत अधिक है, तो नियमित रूप से अपने रेगुलर हेल्थ चेकअप्स कराना ना भूलें, जिसमें अगर ऐसी कुछ भी चीज़ें हो जो आपको शुरू हो रही है, जैसे ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ या और कुछ, वो समय पर डिटेक्ट हो सके और आपको समय पर इसका इलाज मिल सके। Thank you.